साल 2021 दिसंबर में करनाटक के एक कॉलेज में छात्राओं को हिजाब पहने से रोका गया विवाद इतना बड़ा की ततकालिन राज्य सरकार ने स्कूल कालेजों में हिजाब पहने पर रोक लगा दे थी करनाटक हाई कोट ने भी सरकार के पक्ष में ही फेसला सुनाया हाला कि साल 2022 में सुप्रीम कोर्ट पहुँचे इस मामले को लेकर जजों में इसे लेकर एकराई नहीं बन पाई थी अब राजिस्तान में भी एजुकेशन सोसाइटी में हिजाब पहनने को लेकर बहस छिड़ गई जैपूर के हवा महल से विधायक बालमकुद आचारे के एक सरकारी स्कूल में दिये बयान के बाद यह मुद्दा गरमाया है सुत्रों का दावा है कि राजिस्तान में सरकारी स्कूलों में हिजाब पर पाबंदी लगाने की तैयारी है इसके लिए दूसरे राजियों में हिजाब पाबंदी को लेकर स्टेटस रिपोर्ट मागी गई है वहीं बजनलाल सरकार के वरिष्ट मंतरी डॉक्टर किरोडी लाल मीणा ने हिजाब बेन की वकालत की है सोमवार 29 जनवरी को इस विवाद की गुँझ विदान सबा में भी सुनाई दी